मतलब लोगतंत्र की पहली इकाई मनुस, लोगतंत्र की दूसरी इकाई पडिवार और लोगतंत्र की तीसरी इकाई समाज होता है और समाज में ही राजनीती होता है जब लोग लोग तंत्रिक नहीं होगे पडिवार लोग तंत्रिक नहीं होगा समाज लोग तंत्रिक नहीं होगा तब आप चाहते हैं कि राजनीती लोग तंत्रिक हो जाए कैसे होगा नेता आपके घर में रखा हुआ वो डस्ट बीन की तरह है जिसमें आप अपना ही कच्रा फिकते हैं आपके पिज़े के दस्ट्वीन रखा होता है उसमें कि आप अपने पुरोशी का कच्रा फिकते हैं कि आप जो बनाते हैं जो उसका बचता है वही अपने डस्ट्वीन में फिकते हैं जिसको आप नेता कह करके अपनी सारी जिम्मेदारियों से पल्ला जार लेना चाहते हैं वो आपका ही नेता है याद रखेगा इस बात को और इस बात को समझना आज बहुत जरूरी है कि लोग तंत्र खत्रे में क्यूं है क्योंकि आज और सहमती की जगह नहीं बची है चार साल हुए है सरकार को मैं कुछ नहीं कहना चाहता हूँ मानिया मोदी जी को अटल विहारी वाजपई की याद दिराना चाहता हूँ कि राज धर्म निभाईगे अटल विहारी वाजपई बिमार हो गए यह सरकार में आ गए यह कैसे हुआ यह कैसे हुआ अटन जी विमार हो गए, आडवानी जी जो है, मतलब हमेजा के लिए वेटिंग में चले गए हैं, और मुर्ली जलो, मनोवर जी को पता नहीं है कि अगली बार सांसर बनेगे एक नहीं बनेगे, ये होता कैसे है, हमारे आपके बीच में, क्या पत्रकार नेता नहीं बनता है, स मज़ेदार बात के है कि सेना, जिसके वारे में साफ साफ कहा गया है कॉंस्टिटूशन की, उसको पुर्व अध्यक्ष में नहीं आना चाहिए, उसके पुर्व अध्यक्ष में मंत्री बनेगे हैं, पाकिस्तान बनने की तरह हम बहुत तेजी से बढ़ने हैं, ये जो परिस स्पक्ष बने रहेंगे, हम तो बढ़ियां एकडिमिशन होना चाहते हैं, हम बढ़ियां सोसल एक्टिविस्ट बन करके रहेंगे, हम बहुत लाजवाब फिल्मेकर बनेगे, तो खुब बढ़ियां किर्केट खेलिए, और देश का चैलेंज लेने के वज़ाए, पढ़्ध अजिता हैं, और जब नागरिक समाज की भूमिका डिमोक्रटी के अंदर निम्तम हो जाती है, तब लोग तंत्र के अंदर ताना साह पायदा होता है, और ताना साह जो है, किसी भी उसहमती को बरदास्त नहीं करता है. अब सबसे तहीं बात कि इस इंक्लूजिव इंडिया के प्रोग्राम के ऑर्गनाइजर को बहुत भाएज़र को बहुत धन्यवाद कि आपने इस प्रोग्राम को इंक्लूजिव बनाये रखने की कोशिश की है हलाकि वहाँ बैठकर मैं तमाम वक्ताओं को सुन रहा था तो यहीं सोच रहा था कि मैं बोलूं क्या और हॉल के लिए बोलूं कि हॉल के बाहर के लिए बोलूं क्योंकि सबसे बड़ी समस्या यह है कि आज जो हॉल में बैठे हैं और जो हम हॉल के लिए बोलते हैं जो हॉल से बाहर एक बहुत बड़ी आवादी है, उससे connection नहीं भाता है। इस स्टेज communication के जमाने में हम इतने isolation में चले गए हैं। इतने isolation में चले गए हैं कि हमारी जिंदगी Facebook के उस विकल्प की तरह है। कि या तो आप लाइक कीजिए या कमेंट में गाली देटर के आगे बढ़ने हैं। डिसलाइक करने का कोई option नहीं है। या आप ये ना कह सकें कि आपके आधे paragraph से हम लाइक कर रहे हैं और आधे paragraph पूर डिसलाइक कर रहे हैं। ऐसा production का दौर है या तो आप हमारे साथ हैं या हमारे खिलाव हैं। ऐसा नहीं होता है समाज और ऐसा समाज को नहीं होना चाहिए। और इसलिए personal, political और social इसके बीच का जो एक अंतर है, वो अंतर इतना घालमेल हो गया है कि आज आप एक सही position लेने की इस्थिती में नहीं है। मसलब कि ये बात सही है, कि एक प्रधान मंतरी के बखान के तौर पे, जो मोदी जी के बारे में कहा गया, उसको एप्रिशेट किया जाना चाहिए। अगर वो आद्मी चाय बेचा है, तो मुझे doubt है। अगर वो चाय बिचा हो, तो एक चाय बेचने बाले का बेटा यदि देश का प्रधान मंतरी हो, तो ये तो लोगतंत की सबलता है। अगर इस देश के अंदर, जिसको बहुत सांदार अंगरे जी नहीं आती हो, जिसको बोलने के लिए जी बहुत टेढा करना पड़ता है। इसके बागजूत भी यदि वो सबसे जादा लोगों के द्वारा सुना जाता हो, तो ये अच्छी बात है। ये तो लोगतंत की जीत है। एक साधारन कार्य करता, बनाए कुछ लोग दिल्ली में रहते हैं और कुल्लू में चुना जीतना चाहते हैं। वो गुल्लू में पॉलेटिक्स करके आज दिल्ली के सेवन रिसकोर्स में बैठा होगा आदमी है। तो एक साधारन कार्य करता ये देश का पठानमंत्री बन जाती है, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन सच महिशा हुआ है क्या। मैं यहां आपकी बात से सहमत हूँ कि पठानमंत्री को बकरा बनाया है। और वो बकरा बने हैं किसके? वो बकरा बने हैं इस देश के अंबानी और अधानी के।